Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel that is Simplified Learning with Saeeda Sumbul. तो जैसे कि मैंने पहले अनाउंस किया हुआ था कि इंग्लिश के लेक्चर से स्टार्ट करूँगी और इंग्लिश की जो सीरीज़ है उसमें सिलेक्टेड टॉपिक्स जो हैं वो हम कवर करेंगे। Parts of speech, error detection, narration, active and passive voice. अच्छा, स्टार्टिंग हम नाउन से करते हैं। नाउन से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट के बारे में। सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट बहुत बार एमसीक्यूज़ में भी आ जाता है, लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो सब्जेक्ट जो है वो सेंटेंस का नाउन और प्रोनाउन वाला पार्ट होता है और उसके अलावा वर्ब वर्ब और उससे आगे जो भी सेंटेंस का पार्ट होता है उसको हम प्रेडिकेट कहते हैं। तो ये हम एक्सरसाइज रेन एंड मार्टिन की सॉल्व करते हैं। थोड़ी सी देख लेते हैं इसमें सब्जेक्ट कौन सा है और प्रेडिकेट कौन सा है। तो the crackling of geese saved room, the crackling of geese ये सब्जेक्ट है, ठीक है, और सेव्ड जो है ये वर्ब है, उससे आगे जो भी है पोर्शन सेंटेंस का वो है हमारा प्रेडिकेट। तो एग्जैक्टली जो भी रेड से मैंने हाईलाइट किया हुआ है वो आपका सब्जेक्ट है और जो भी ग्रीन से है वो आपका प्रेडिकेट है। अच्छा, ये भी आपको याद रहे, जैसे ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन ये जो क्वेश्चंस हैं इनमें सब्जेक्ट बीच में आया है या फिर लास्ट में आया है, तो आपने ये चीज़ें भी जहन में रखनी है कि लाजमी नहीं है कि सब्जेक्ट हमेशा ही सेंटेंस की स्टार्टिंग में आता हो, लेकिन वो बीच में और लास्ट में भी आ सकता है। तो एग्जांपल है on the top of the hill lives a hermit, तो हर्मिट सब्जेक्ट है और बाकी प्रेडिकेट है। अच्छा, हम पार्ट्स OF SPEECH को देख लेते हैं। नाउन जो है वो किसी भी नाम को कहते हैं, कोई भी वर्ड हो। प्रोनाउन जो है वो नाउन की जगह पे यूज़ होने वाला वर्ड है। जो एडजेक्टिव है वो नाउन में मीनिंग ऐड करता है। जो एडवर्ब है वो वर्ब में मीनिंग ऐड करता है, वर्ब में मीनिंग ऐड करता है, या फिर आपके एडजेक्टिव में मीनिंग ऐड करता है, या फिर आपके किसी और एडवर्ब में मीनिंग ऐड करता है, ठीक है। प्रीपोजिशन जो है वो आपका रिलेशन बताता है, आपकी दो चीज़ें जो हैं, दो वर्ड्स जो हैं उनके बीच में रिलेशन बताता है प्रीपोजिशन। कंजक्शन जो है वो लिंकिंग वर्ड है, ठीक है। इंटरजेक्शन जो है वो आपका एक्सक्लेमेशन और सडन फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है। अच्छा, इन सब पार्ट्स OF SPEECH को हमने पढ़ तो लिया, अब हम सॉल्व करते हैं एक्सरसाइज में कि हम इन सबको रिकॉग्नाइज कैसे करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। जो रेड अंडरलाइंड वर्ड्स हैं इनको बताना है कि ये कौन से पार्ट्स OF SPEECH हैं।
तो नंबर वन है still waters run deep. Waters हमें पता है नाउन है। नाउन को जो चीज़ मीनिंग ऐड करती है, जो चीज़ नाउन में वो क्या होती है, एडजेक्टिव होती है ऑफ कोर्स। तो स्टिल क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। नंबर टू है हमारे पास he still lives in that house. यहाँ पर जो स्टिल है वो लिव्स यानी कि वर्ब के अंदर मीनिंग ऐड कर रहा है, तो ये हो गया हमारे पास एडवर्ब, ठीक है। नंबर थर्ड हम देख लेते हैं after the storm comes the calm. अब जो स्टॉर्म है और काम है, ठीक है, after the storm comes the calm, इनके बीच में रिलेशनशिप में आफ्टर बता रहा है, तो इसका मतलब है रिलेशनशिप बताने वाला जो हमारे पास पार्ट OF SPEECH है वो कौन सा है, प्रीपोजिशन है ऑफ कोर्स। उसके अलावा हमारे पास नंबर फोर्थ है the after after effects of drug are bad. इसमें इफ़ेक्ट्स जो है वो नाउन है, तो आफ्टर जो है वो नाउन में मीनिंग ऐड कर रहा है, तो वो एडजेक्टिव हुआ। अच्छा, नाउन और काइंड्स ऑफ नाउन का हम डिस्कस करते हैं। काइंड्स ऑफ नाउन जो हैं, नाउन तो कहते हैं नाम को, ठीक है, उसके जो काइंड्स हैं वो हमारे पास मैंने यहाँ पे बताए हुए हैं। Common noun, proper noun, collective noun, abstract noun. Abstract noun adjective से, वर्ब से या फिर कॉमन नाउन से बनता है। काउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है, ये सब हमारे पास नाउन्स के टाइप्स हैं, ठीक है। हम इनको देखेंगे अब एक्सरसाइज के अंदर के किस तरीके से एक्सरसाइज दी गई है, हम किस तरीके से इनको सॉल्व करेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं जिनमें हमें बताना है, क्वेश्चंस हैं जिनमें हमें ये बताना है कि ये कौन से किस्म का नाउन है। The crowd was very big. अब क्राउड ज़ाहिर सी बात है कलेक्टिव नाउन है। ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ। अब ट्रूथ जो है वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। We all love honesty, honesty भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। लास्ट में आ जाते हैं the streets of some of our cities are noted for their crookedness, ठीक है। अब सिटी जो है वो कॉमन नाउन है और क्रुकेडनेस क्या है वो हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। इस तरीके से ये वाली एक्सरसाइज भी आप सॉल्व करेंगे और बहुत आसान है, इतनी मुश्किल नहीं है, ठीक है। इसमें आपको पता चल जाएगा कि नाउन के टाइप्स किस तरीके से यूज़ होते हैं और हम उन्हें किस तरीके से रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, without health there is no happiness, for example ये फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, तो इसमें हेल्थ भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, हैप्पीनेस भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है। इस तरीके से सारे जो टाइप्स ऑफ नाउन्स हैं, काइंड्स ऑफ नाउन्स हैं, नाउन हम पीछे जो डिस्कस करके आए हैं वो हमें यहाँ पर रिकॉग्नाइज़ करने हैं। हमारी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी इस एक्सरसाइज के अंदर, जो कि है exercise in grammar number three, ठीक है। पेज नंबर सिक्स के ऊपर आपको ये एक्सरसाइज मिलेगी रन एंड मार्टिन बुक के अंदर। अच्छा, इसके नीचे एक्सरसाइज नंबर फोर में अगर आप देखें तो इसमें ये क्वेश्चन है कि write the collective nouns of the Used to describe a number of cattle. Cattle जो है uh, जो भी हमारे पास एनिमल्स होते हैं वो मिलाकर क्या बनाते हैं? हर्ड बनाते हैं, ठीक है। अच्छा, सोल्जर्स मिलाकर क्या बनाते हैं? सोल्जर्स मिलकर हमारे पास आर्मी बनाते हैं। सेलर्स मिलकर क्या बनाते हैं? क्रू बनाते हैं, ठीक है। उसके अलावा क्वेश्चन है write the qualities that belong to the boys who are number one lazy. Lazy जो बॉय होगा उसको हम कहेंगे उसमें क्या है? लेजीनेस है, ठीक है। जो बॉय क्रूअल है उसमें क्या है? क्रुएल्टी है। जो बॉय ब्रेव है वो क्या है? उसमें अंदर ब्रेवरी है। जो बॉय फूलिश है उसमें क्या है? फूलिशनेस है। तो ये एक्सरसाइज भी बहुत सिंपल है, ठीक है। उसके अलावा जो है वो आ, कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं आपको, ये आप देख लीजिए, क्योंकि इन एग्जांपल्स में आपको ये बता रहा है कि how we make the abstract nouns from adjectives, verbs and common nouns. अच्छा, रेन एंड मार्टिन जो बुक है वो बेस्ट है आपके पार्ट्स OF SPEECH के लिए। तो पहली बात तो ये कि मैं आपको इतनी बेसिक नहीं पढ़ाती हूँ और मुझे पता है कि आपको कलेक्टिव नाउन क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता क्या है, डेफिनेशंस क्या होती हैं, ये सब कुछ आपको बुक से मिल जाएगा। मैं आपको एक्सरसाइज करवाती हूँ, आपको बेसिक चूँकि पता है तो मैं आपको फॉरवर्ड बटन लगाती हूँ, जो आप में लेजीनेस आती है बुक को देखकर वो ख़त्म करती हूँ। तो keep following me, stay tuned.